नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आप अपने खेत में से जो भी उगाते हो, जो भी आपका प्रोडक्शन होता है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारे ट्रॉली के अंदर ये हंड्रेड परसेंट भर चुका है। ये हमारा प्रोडक्शन जो कि हमने हार्वेस्टर से निकाला था। तो ये सारे जो भी हमारा क्रॉप का जो आउटपुट निकल के आता है, जो भी हम लोग बेचने जाते हैं बाज़ार में, लेकिन उसको आप लोग किस तरह से स्टोर कर सकते हो, वो सारी चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर डिटेल में बताने वाला हूँ। और FS 14 के अंदर आपको कोई भी दिक्कत होगी तो FS 14 की सारी चीज़ें मैं प्लेलिस्ट बना करके उसके अंदर डाल रहा हूँ, तो प्लेलिस्ट को भी जा करके आप लोग चेकआउट कर सकते हो, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। सो फिलहाल हमारे पास ये वाली ट्रॉली ना हंड्रेड परसेंट भर चुकी है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। एंड ऊपर की साइड में भी यहाँ पर परसेंटेज देख लो, हंड्रेड परसेंट हमारी ट्रॉली यहाँ पर भर चुकी है। तो फिलहाल हमें इसको स्टोर करने के लिए करना क्या है, यहाँ पर मैप के अंदर आपको एक बार समझा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। जो भी हमारा यहाँ पर जो घर होता है ना, घर के अंदर ही आपको एक टैंक वाला एक यहाँ पर एक सिंबल देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो मैप के अंदर। मैप के अंदर आप लोग यहाँ पर देख ही सकते हो, ठीक है। सो ये वाला हमारा, ये वाला हमारा सिंबल है। सो इस सिंबल के ऊपर आपको जाना पड़ता है। ओके, सो मैप के ऊपर ही आपको ईजिली मिल जाता है। एंड यहाँ पर घर के ऊपर अगर आप लोग देखोगे ना, घर के बाजू में अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो ये वाला एरिया है। यहाँ पर हमें इस तरह से एक जाली देखने को मिल जाती है। वहाँ पर अगर आप जैसे हम लोग ट्रॉली को लेके जाएंगे ना, ट्रॉली को लेने के बाद में एक सेकेंड आप लोग बस यहाँ पर देखना, जैसे हम लोग ट्रॉली लेके जाएंगे ट्रॉली यहाँ पर खाली हो जाएगी, हमारे ट्रॉली यहाँ पर सारा मटेरियल जो होगा वो हमारा स्टोर हो जाएगा। और यहाँ पर ऐसा नहीं कि हम लोग उस मटेरियल को बेच दे रहे, हम लोग बेच नहीं रहे, हम लोग बस उसको स्टोर कर रहे हैं। स्टोर करने के बाद वो जाता कहाँ पे, या एक बार आपको यहाँ से थोड़ा सा दूर से थोड़ा सा एक व्यू दिखा देता हूँ। सो यहाँ से भी नहीं दिख रहा शायद से, एक सेकेंड, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर ना ऊपर के साइड में थोड़ी सी एक टैंक है, बड़े बड़े टैंक है, तीन टैंक है ऊपर के साइड में। एक सेकेंड, क्या हो रहा है भाई? ओके चलो यहाँ से थोड़ा सा व्यू दिख रहा है। सो बेसिकली यहाँ पर ये ऊपर की साइड में देखो आप लोग, यहाँ पर ना तीन टैंक है, तीनों मतलब तीन टाइप के हमारे पास क्रॉप होते हैं ना, तो उन तीनों टाइप के क्रॉप के हमारे यहाँ पर ऊपर के साइड में टैंक है। तो हमें बस जाना है यहाँ पर इस जाली के अंदर डालना है और फिर वो उस टैंक के अंदर चला जाता है। जब भी आपको बेचना होगा तो बेचने के लिए आपको करना क्या है, बेचने के लिए आपको यहाँ पर ये वाले जो तीन पोर्शन से ना टैंक के नीचे आपको ट्रैक्टर को लेके जाना पड़ता है, उसके अंदर फिर ट्रॉली के अंदर वो सारा मटेरियल भर जाएगा। जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, जैसे हम लोग इसके अंदर चले जाएंगे ना, इसके अंदर जाने के बाद ये बीच में देखो, बीच में जाना है, किसी भी टैंक के अंदर बीच में जाना है। ये देखो ऊपर के साइड में अभी आपको प्रॉपर व्यू आ रहा है ना, यहाँ पर ये ऊपर की साइड में तीन टैंक के तीनों टाइप के जो क्रॉप होंगे वो ऑटोमेटिकली उसके अंदर चले जाएंगे। यहाँ पर सिंबल है जो भी क्रॉप रहेगा। एंड इसके अंदर जैसे हम लोग जाएंगे ट्रॉली को इसके नीचे लेके जाएंगे, फिर इसके अंदर से मटेरियल सारा ट्रॉली के अंदर पड़ जाता है, मतलब गिर जाता है, ठीक है। सो उसके अंदर जाने के बाद में फिर हमारे देख सकते हो आप लोग यहाँ पर एक सेकेंड देखो, हमारे ट्रॉली के अंदर ये सारा मटेरियल आ जाएगा। इसके बाद में हम लोग इसको बेच भी सकते हैं। कहाँ पर बेचना है, कहाँ पर किस तरह से बेचना है, रेट कहाँ पे ज़्यादा मिलता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको अगले वीडियो के अंदर बताऊंगा। प्लेलिस्ट को सेव करके रखना ताकि उसके अंदर ही आपको सारे वीडियोस देखने को मिल जाए। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर देना, चैनल पे अगर आप पहली बार आओ सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you so much for watching this video.